नाश्ते की तैयारी कर ही रही थी तभी हस्बैंड पाव लेकर आ गए और बोले कि पाव से कुछ अच्छा सा बनाओ। रोज़ सुबह ऑफिस जाने की हड़बड़ी में ठीक से खा नहीं पाते हैं और आज छुट्टी है तो कुछ स्पेशल तो बनाना ही है। पहले सोचा जब पाव ले ही आए तो भाजी भी बना लेते हैं, लेकिन भाजी बनाने के लिए कुछ खास सब्जियां भी नहीं थी और सबका हो भी नहीं पाता। अब यहाँ पे जो सब्जियाँ थी उसे मैंने बिल्कुल मोटा इस तरीके से कट कर लिया है और इसे हमें बिल्कुल बारीक करना है, तो सभी सब्जियों को एक साथ हम चॉपर में डाल देते हैं। साथ में थोड़े से उबले हुए स्वीट कॉर्न्स भी डाल देते हैं। अगर आपको कॉर्न्स पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे सभी सब्जियों को चॉपर में बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। पहले मैंने सोचा था कि मिक्स वेज कटलेट बना दूंगी, लेकिन देखा तो आलू भी नहीं थे कुछ खास उबले हुए। लेकिन जब देखा कि फ्रिज में बहुत सारे चावल भी बच गए थे तो सोच रही हूँ इसका भी इस्तेमाल कर लेते हैं। तो यहाँ पे लगभग दो से तीन कप जो है चावल हैं और ये रात के बचे हुए चावल है और कोई भी वैरायटी के चावल ले सकते हैं। तो ये जो चावल है ना, इसे हम थोड़ा सा पीस लेते हैं ताकि ये अच्छे से पेस्ट जैसा हो जाएगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। तो सभी चावल को जार में डालने के बाद अब हमें यहाँ पे पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है, सिंपली कवर करके एक बार मिक्सी चलाएंगे तो ये बहुत ही आसानी से पिस जाएगा। तो पीसने के बाद आप देख रहे हैं ना, बिल्कुल सॉफ्ट से आटे की तरह हो गया है, ये चावल का पेस्ट बन गया है। बस एक बार मिक्सी चलाने से ही ये बहुत बढ़िया सा पेस्ट की तरह हो जाता है। तो बहुत ज़्यादा मैंने महीन पेस्ट नहीं किया है, बिल्कुल इसी तरीके से थिक होना चाहिए। हल्का सा स्टिकी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि इसमें हम बाद में बाइंडिंग देंगे। अब चलिए इसमें डालते हैं वेजिटेबल्स जो कि मैंने चॉप करके रखा हुआ है। तो ये सभी वेजिटेबल्स इसमें ऐड कर देंगे। साथ में यहाँ पे दो से तीन मीडियम साइज़ के आलू ही थे मेरे पास, तो ये भी मैं इसमें डाल देती हूँ। और फिर इसमें हम थोड़ा सा लहसुन ऐड कर देते हैं जिसे मैंने ग्रेट करके ऐड किया है। साथ ही में इसमें हम बारीक कटा हुआ अदरक भी डाल देते हैं, इसे भी आप ग्रेट करके डाल सकते हैं। और इसमें अब हम बिल्कुल बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल रहे हैं। और अब इसमें मसालों में हम सबसे पहले धनिया पाउडर डालते हैं, फिर इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं। आप यहाँ पे तीखी वाली लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। और चटपटा बनाने के लिए इसमें डाल रहे हैं हम थोड़ा सा चाट मसाला। चाट मसाला नहीं है तो आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और लास्ट में इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा गरम मसाला और टेस्ट के हिसाब से इसमें हम नमक भी ऐड कर देंगे। अब इसमें हमें कुछ बाइंडिंग देनी है, तो बाइंडिंग के लिए यहाँ पे मैंने बेसन का इस्तेमाल किया है। तो लगभग तीन से चार टेबल स्पून अभी मैंने बेसन ऐड किया है। अगर मिक्सचर स्टिकी लगेगा तो हम बाद में और ऐड कर सकते हैं। और साथ ही में इसमें हम थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देते हैं और सभी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। बाइंडिंग के लिए मैंने यहाँ पे बेसन का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो यहाँ पे चावल का आटा ले सकते हैं, थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हैं, इवन आप इसमें थोड़ा सा सूजी भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं मिक्स करना है, सिर्फ उतना ही मिक्स करेंगे जिससे कि मसाले और सब्जियाँ आसानी से मिक्स हो जाएँ और एक परफेक्ट सा सॉफ्ट सा डो बन जाए। ये एक ऐसा कटलेट है जिसे खाने के बाद कोई भी नहीं जान पाया कि इसे आपने बचे हुए चावल से बनाया है। आगे इस वड़ा पाव को और भी टेस्टी बनाने के लिए मैं हरी चटनी और साथ में गार्लिक की चटनी दोनों ही बनाना बताऊंगी, तो इसे आप ज़रूर देखिएगा जिससे कि इस वड़ा पाव का असली स्वाद आएगा। अब इसे हमें और मिक्स नहीं करना है, चलिए हम इसकी Tikki बनाते हैं। क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट सा मिक्सचर है तो हाथ में हम थोड़ा सा ऑयल लगा के हाथों को ग्रीस कर लेते हैं।
और थोड़ा सा पोर्शन लेके इस तरीके से हम इसे Tikki का शेप देंगे। अगर आपको यहाँ पे Tikki बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लग रही है, बनाने में मुश्किल आ रही है, तो इसमें आप बाइंडिंग के लिए और बेसन ऐड कर सकते हैं, या फिर ब्रेड को ग्राइंड करके उससे क्रम्स भी आप इसमें ऐड कर देंगे तो भी जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है ब्रेड क्रम्स अब्जॉर्ब कर लेगा और मिक्सचर थोड़ा सा फर्म हो जाएगा। तो इस तरीके से देखिए मैं एक एक करके सभी कटलेट्स बना रही हूँ और इन कटलेट्स को आप बर्गर बनाने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस यहाँ पे जब आप बर्गर बनाएं तो कटलेट्स का साइज़ थोड़ा सा बड़ा रखें, क्योंकि इसे हमें पाव में लगाना है, इसलिए मैंने यहाँ पे साइज़ जो है थोड़ा सा छोटा रखा है। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब सभी कटलेट्स बनाने के बाद इसे हमें एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनाना है, तो लेते हैं ब्रेड क्रम्स और सभी कटलेट्स को ब्रेड क्रम्स के साथ अच्छे से कोट कर लेंगे। क्योंकि यहाँ पे मिक्सचर बिल्कुल सॉफ्ट और स्टिकी था, इसलिए बहुत ही आसानी से ब्रेड क्रम्स चिपक जा रहा है। लेकिन अगर आपका मिक्सचर जो है फर्म है, सॉफ्ट स्टिकी सा नहीं है, ब्रेड क्रम्स नहीं चिपक रहा है, तो इसे आप थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर की स्लरी में डिप करके भी ब्रेड क्रम्स को स्टिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक एक करके सभी कटलेट्स को ब्रेड क्रम्स के साथ बिल्कुल अच्छे से इवनली कोट कर रहे हैं। चारों ओर से हाथ से प्रेस करते हुए बिल्कुल अच्छे से ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करना है। सभी कटलेट्स को ब्रेड क्रम्स के साथ कोट करने के बाद आप चाहें तो इसे तुरंत भी फ्राई कर सकते हैं, या फिर अगर आप वर्किंग हैं, आपके पास टाइम नहीं है, तो इन्हें आप किसी भी एयरटाइट कंटेनर में रखकर फ्रीज़र में कम से कम एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। अब सभी कटलेट्स बनाने के बाद चलिए इसे हमें फ्राई करना है। तो यहाँ पे तेल जो है अच्छे से गर्म हो गया है और एक एक करके कटलेट्स को हम डालते हैं गर्म तेल में। यहाँ पे तेल का जो टेम्परेचर है वो मीडियम हॉट होना चाहिए। अगर तेल ज़्यादा गर्म हुआ तो कटलेट्स जो है ऊपर की तरफ से बहुत जल्दी लाल हो जाएंगे। और अगर आपने कटलेट्स को ठंडे तेल में डाल दिया तो बहुत ज़्यादा तेल तो अब्जॉर्ब करेगा ही, साथ में फट भी जाएगा। तो बिल्कुल उलटते पलटते इसे हमें मीडियम हाई फ्लेम पर रखकर ही फ्राई करना है।
अगर आप मुझसे कुकिंग सीखना चाहते हैं तो मेरे बहुत सारे कोर्सेज़ हैं, इसके लिए आप मेरे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है।
तो आप देख रहे हैं ना कितना बढ़िया सा कलर आ गया है और ब्रेड क्रम्स लगाने से ऊपर से देखने में भी बड़ा अच्छा लग रहा है और इसकी कोटिंग ना कमाल की क्रिस्पी सी बनी है। तो बस इसी समय इसे हम पैन से बाहर निकाल लेते हैं। आप चाहें तो ऐसे ही कटलेट्स बना के सर्व कर सकते हैं, लेकिन इससे हम मज़ेदार सा नाश्ता बनाएंगे जिससे मैंने आज नाम दिया है leftover rice vada pav. आप इसे क्या नाम देंगे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप चाहें तो इन कटलेट्स को एयर फ्राई भी कर सकते हैं अगर आपको इसे कम तेल में बनाना हो। अब चलिए हम बनाते हैं वड़ा पाव। तो यहाँ पे पाव को जो है हम हाफ कट कर लेते हैं और इसे अब हमें सेकना है। तो इसके ऊपर हम लगाएंगे Butter और इसे हम गर्म तवा के ऊपर रख कर इस तरीके से सेकेंगे। दूसरे पाव के ऊपर भी सेम इसी तरीके से Butter लगाएंगे और इसे हम गर्म तवा के ऊपर रख कर दो मिनट के लिए ही सेकेंगे। ऊपर की तरफ से भी हम Butter लगा देते हैं, बिल्कुल हल्का लाइट सा ही Butter लगाना है। बस दो मिनट सेकने के बाद इसे हम पलट देते हैं और ये देखिए बहुत ही हल्का सा सिक गया है। तो पैन से हम इसे बाहर निकालते हैं। अब इसे हमें बिल्कुल वड़ा पाव जैसा बनाना है तो एक पाव के ऊपर हम लगाते हैं हरी चटनी, बिल्कुल इवनली थोड़ा सा पतला लेयर ही स्प्रेड करेंगे और साथ ही में एक पाव के ऊपर हम लगा रहे हैं garlic chutney.
देख रहे हैं ना आप, हरी चटनी और garlic chutney का कितना अच्छा सा कलर आया है। तो बहुत ही बढ़िया इंस्टेंट वे में पाँच मिनट में ये चटनी बनी है, जो कि मैं आपको आगे दिखाती हूँ। तो जिस पाव के ऊपर मैंने हरी चटनी लगाया है ना, उस पाव के ऊपर हम लगाते हैं थोड़े से कटे हुए पत्ता गोभी, जिसे मैंने पतले लंबे स्लाइसेस में कट किया है। और साथ ही में थोड़े से गाजर भी मैंने लिए हैं, तीन से चार पीस गाजर के हैं, जिसे मैंने इस तरीके से पतला लंबा ही कट किया है। और अब हम सेंटर में लगाते हैं Tikki. आप देख लेना Tikki बिल्कुल परफेक्ट साइज़ की है। और अब इसे हम दूसरे पाव से इस तरीके से कवर करके स्लाइटली प्रेस कर देते हैं। ऊपर से लगाते हैं टूथपिक, जिससे कि अच्छे से स्टिक रहेगी। तो ये हमारा बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल अलग स्टाइल में बन गया है वड़ा पाव। अब चलिए बनाते हैं दोनों मज़ेदार सी चटनी। सबसे पहले हम बनाएंगे हरी चटनी, जिससे कि इस वड़ा पाव का टेस्ट और भी मज़ेदार सा आएगा। तो इसे बनाने के लिए मैंने जार में लिया है थोड़ी सी धनिया पत्ती और फिर इसमें हम डालेंगे मूंगफली, जो कि मैंने रोस्ट करके रखा हुआ है। तो ये मैं लगभग दो से तीन टेबलस्पून मूंगफली डाल रही हूँ और साथ में इसमें हम डालते हैं जीरा और फिर इसमें हम दो हरी मिर्च डाल देते हैं। साथ ही में इसमें हम अदरक डाल देते हैं और फिर इसमें हम डालेंगे यहाँ पे नमक और फिर इसमें हम डालते हैं नींबू का रस। नींबू के रस की जगह आप यहाँ पे दही का भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के सभी को बिल्कुल अच्छे से ब्लेंड करके चटनी बना लेंगे। तो ये देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सी चटनी बन के रेडी हो गई है और कलर आप देख रहे हैं ना कितना कमाल का आया है और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है इसे बनाने में। अब चलिए वो garlic chutney भी बना लेते हैं, जिससे वड़ा पाव का असली स्वाद आता है। तो यहाँ पे मैंने लिया है कश्मीरी लाल मिर्च और इसे हम पानी में आधे घंटे के लिए भिगो देते हैं। भिगोने से मिर्च अच्छे से सॉफ्ट हो जाती है और ग्राइंड करते समय परेशानी नहीं होती है और बढ़िया सा कलर भी आता है। तो बस यहाँ पे आधे घंटे में ये देखिए मिर्च जो है बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और जो इसकी डंडी है ना इसे हम निकाल लेते हैं। और चलिए अब इसे हमें ग्राइंड करने के लिए पानी से बाहर निकाल के इसे हम तुरंत ही डालते हैं जार में। अब इसमें हम डालते हैं अच्छी क्वांटिटी में लहसुन, क्योंकि हम यहाँ पे लहसुन की चटनी बना रहे हैं और साथ ही में यहाँ पे अदरक भी डाल देते हैं। फिर इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा जीरा पाउडर और साथ ही में इसमें हम नमक डालेंगे, नींबू का रस डाल देते हैं थोड़ा सा और बस हमें यहाँ पे इसे ग्राइंड करके इसका स्मूथ सा पेस्ट बनाना है। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा कलर आया है, चटनी बिल्कुल बनके रेडी हो गई है। अब इसमें हमें कुछ भी नहीं करना है, बहुत ही सिंपल सा तरीका है जिससे आप एक मिनट में बना के रेडी कर सकते हैं। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। कलर भी आप देख रहे हैं बहुत ही कमाल का आया है और इसे आप 10 से 15 दिन तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। जल्दी से कॉमेंट करके बताइएगा इस रेसिपी को आप क्या नाम देंगे। मेरे यहाँ तो सभी को बहुत पसंद आई, हस्बैंड क्या बच्चे भी काफ़ी खुश हो गए थे इसे खाकर। किसी को भी पता नहीं चला कि इसे मैंने बचे हुए चावल से बनाया है। हम्म, अच्छी बनी है।
तो कैसी लगी रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट में अच्छी बनी है ज़रूर लिखिए और ऐसी इजी और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और इससे पहले मैंने बहुत ही टेस्टी सा वेज बर्गर भी बनाया था, वो भी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, तो इसकी रेसिपी को आप यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिए।